Hello friends, welcome back to my channel simple creativity by Lima. तो आज का जो वीडियो है वो एक रिव्यू के ऊपर है एंड मैं कौन सा प्रोडक्ट के रिव्यू कर रही हूँ वो तो सामने ही आपको नज़र आ रहा है। सकते हैं सनीसा ब्रांड का cc cream है जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है एंड मैं भी सोची कि क्यों ना मैं भी ट्राई करके देखती हूँ, आपके साथ रिव्यू भी शेयर करूँगी आज। इस तरह से कार्डबोर्ड पैकेट में ये आया है ब्लैक कलर में एंड फ्रेंड्स यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शन वगैरह दिया गया है।
मे बी ये कोरियन या फिर चाइनीज में लिखा हुआ है, I don't know.
तो मुझे जितना समझ में आएगा मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो अभी चलिए अंदर का प्रोडक्ट को ओपन करते हैं। तो इस तरह से आपको इसे ओपन करना है। हालांकि मैं ट्राई कर रही थी उससे पहले मैं सोची कि आप लोग के साथ भी शेयर कर लेती हूँ। तो इस तरह से मैं ओपन कर चुकी हूँ इसे एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एयरटाइट कंटेनर मुझे मिला है। तो फ्रेंड्स इसके अंदर ही हम लोग का जो cc cream है तो वो मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। उसके साथ हम लोगों को यहाँ पे और एक चीज़ भी मिल जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सिक्योर्ड बॉक्स के अंदर आपको एक ब्यूटी ब्लेंडर मिल जा रहा है एंड ये मशरूम शेप में है, आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट है, आपको देख के ही पता चल रहा होगा। एंड इस बॉक्स के अंदर देने से एक फ़ायदा है कि आपके मतलब ब्यूटी ब्लेंडर में कोई डस्ट वगैरह लगने का चांस नहीं रहता है। नॉर्मली ऐसे ब्यूटी ब्लेंडर मतलब जो होता है कि हम लोग कहीं पे लेके जाते हैं तो उसमें थोड़ा बहुत ऐसे डस्ट वगैरह हम लोग को दिखाई नहीं देता है पर ज़रूर लग रहा होगा। तो ये उस हिसाब से काफ़ी अच्छा है। एंड चलिए फ्रेंड्स हम लोग इसे ट्राई करके देखते हैं, क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर आप जिस भी टाइम यूज करेंगे उससे पहले आप पानी में मतलब डुबो के पूरी तरह से अच्छे से निचोड़ने के बाद ही यूज कर सकते हैं। एंड इसका साइज अगर डबल हो जा रहा है तो आपको पता चल जाएगा कि ये मतलब अच्छा ब्यूटी ब्लेंडर है कि नहीं। तो चलिए वो भी ट्राई कर लेते हैं। अभी सामने मैं एक बाउल ले ली हूँ एंड उसके बाद इसमें मैं पानी पोर करूँगी।
तो यहाँ
उसके बाद ये वाला जो ब्यूटी ब्लेंडर है उससे मैं यहाँ पे डिप करूँगी। अगर इसका साइज डबल हो जा रहा है तो आपको पता चल जाएगा कि ये वाला ब्यूटी ब्लेंडर जो है बहुत अच्छा है, क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर हम लोग को पता कैसे चलता है, जब ये डबल हो जाता है अपने शेप से दोगुना हो जाता है तभी हमको पता चलता है कि ये अच्छा है। एंड मैं अच्छे तरह से इसे निचोड़ ली हूँ एंड आपको भी पता चल रहा होगा कि साइज में डिफरेंस आ चुका है, ये कितना बड़ा साइज में आ गया है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगी जो वाला बॉक्स के अंदर ये आया था उसमें अभी ये फिट भी नहीं होगा, आप देख सकते हैं एकदम भी फिट नहीं आएगा ये।
तो इसका मतलब है ये ब्यूटी ब्लेंडर बहुत अच्छा काम करने वाला है। अभी ट्राई भी करके यहाँ पे देख लेंगे। तो चलिए अभी हम लोग cc cream को भी देख लेते हैं, ओपन कर लेते हैं पहले।
तो अभी इसे
काफ़ी खूबसूरत पैकेजिंग के साथ ये आता है एंड काफ़ी बड़ा साइज में भी ये आता है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं पहले। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फिंगरप्रिंट जैसा दिया गया है, पर इसका शायद कुछ काम नहीं है क्योंकि प्रेस करने पर कुछ भी नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे पुल लिखा हुआ है, तो इससे हम लोग ओपन करेंगे अभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे ही हम लोग को पिक्चर में दिखाया था सेम उसी तरह से ये भी है। एंड यहाँ पे सारे मतलब डिजाइन बना हुआ है डॉट डॉट होके एंड ऊपर में एक रबर जैसा कुछ लगा है। तो यहाँ से प्रेस करने पर ही आपको जो cc cream foundation है वो निकलेगा। एंड उसका जो लीड है उसके बैक साइड में एक मिरर भी है। यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो हम लोग के पास ब्यूटी ब्लेंडर दिया गया है तो यहाँ पे पहले हम लोग प्रेस करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हैं कितना अच्छा से मतलब एक डिजाइन निकल के आया है। चलिए अभी मैं आपको हाथ में ट्राई करके दिखाती हूँ। हमें यहाँ पे डेप डेप करके इसे ऐसे करना है। तो फ्रेंड्स ये वाला जो cc cream है ये वर्क तो कर रहा है, पर शायद ये फुल कवरेज नहीं देगा क्योंकि ये फाउंडेशन नहीं है, cc cream है। बट हाँ, हम लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं कि इसमें दावे किया गया है कि पानी डालने से ये मतलब हटेगा नहीं, तो वो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो आप डिफरेंस देख ही सकते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही स्मूथली ब्लेंड हो जा रहा है एंड मुझे काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है क्योंकि एक ग्लो आ जा रहा है वो लगाने के बाद। तो अभी चलिए यहाँ पे पानी डाल के देखते हैं। तो ये मैं पानी ले ली हूँ। तो आप देख ही सकते हैं बिल्कुल भी यहाँ पे पानी रुक नहीं रहा है, बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस फिनिशिंग दे रहा है ये।
की बात मैं
यहाँ पे आपको बता सकती हूँ कि ये वाला जो cc cream है एक्चुअली ये फुल कवरेज नहीं देगा, पर हाँ एक बहुत ही स्मूथ वाला फ्लॉलेस फिनिशिंग आपको दे सकता है। आप डेली यूज इसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसमें कोई भी आपको मतलब शेड वगैरह चूज करने का ऑप्शन नहीं रहता है, एक ही शेड का है। अगर मेरे स्किन टाइप का कोई है तो उसके लिए ये परफेक्ट है। अगर थोड़ा सा डार्क स्किन टाइप के है आप लोग तो आप लोग मत लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा वाइट वाइट लगने वाला है। तो ओवरऑल ये वाला जो प्रोडक्ट है मुझे काफ़ी आज का वीडियो एंड I hope कि आप लोग को अच्छा लगा होगा।
ये था पसंद आया।
अगर कुछ क्वेश्चन है इसके बारे में तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं आप लोग। एंड प्राइस वगैरह बहुत कम है इसका, मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी।